तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने यूट्यूब चैनल Study With Vishal में। तो फ्रेंड्स, आज हम जो है एचपी पुलिस कांस्टेबल के लिए जो है हिंदी का मॉक टेस्ट करेंगे। फ्रेंड्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो ये रहने वाला है। तो फ्रेंड्स, आप अगर आप जो है हमारे चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको जो है आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आसानी से मिल सके। ठीक है फ्रेंड्स, और अगर आपने अभी तक जो है हमारे चैनल पर जो है जीके के, ठीक है, प्रैक्टिस सेट जो है वो नहीं देखे हैं तो फ्रेंड्स आप जो है उनको देख लें। और टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस की सीरीज़ हैं जीके की, फ्रेंड्स आप उनको भी जरूर देख लें, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको भी क्वेश्चन जो है एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो फ्रेंड्स, जिसने भी अभी तक जो है वीडियो को लाइक नहीं करा है, वीडियो को लाइक करें, क्योंकि आपका एक लाइक हमारा जो है हौसला और बुलंद करता है आपको जो है ऐसी ही इंपॉर्टेंट वीडियोस प्रोवाइड करने के लिए। ठीक है, तो वीडियो को जो है अभी लाइक करें जिसने लाइक नहीं किया। ठीक है, तो चलते हैं अभी। तो फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ठीक है, बताएं इस क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, आप यहाँ से जो है इसको देख सकते हैं। ठीक है, मरणासन में जो है कौन सा समास है, बताएं। क्वेश्चन नंबर वन है। ठीक है, आपको जो है समास से भी क्वेश्चन जो है पूछा जाता है कई बार, तो बताएं इसमें से जो है कौन सा जो है मरणासन का समास होगा। ठीक है, अव्ययी भाव होगा, तत्पुरुष होगा, बहुव्रीहि या नन ऑफ the above. ठीक है, बताएं इस क्वेश्चन का आंसर। ठीक है फ्रेंड्स, आपको जो अपने मार्क्स जो है सिक्सटीन, ठीक है, सिक्सटीन टोटल क्वेश्चन होंगे, आपके जितने भी मार्क्स बन रहे हैं आपको जो है उनको कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करना है ताकि जो आपको अपना लेवल जो है पता चल सके। ठीक है, तो मरणासन में जो है कौन सा समास है बताएं, अव्ययी भाव, तत्पुरुष या बहुव्रीहि या नन ऑफ the above. ठीक है, आप अपना आंसर जो है लगा सकते हैं। ठीक है, तो चलते हैं इसके आंसर की तरफ। इसका जो आंसर है वो क्या होगा। ठीक है, तो आंसर इसका बी है। ठीक है, तत्पुरुष समास इसमें होगा। ठीक है, मरणासन में जो है तत्पुरुष समास होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू हमारे पास है, लिखा है इनमें से जो है कौन सा बाल का पर्यायवाची शब्द नहीं है। ठीक है, बाल, ठीक है, जो हेयर हमारे होते हैं, ठीक है, बाल शब्द का जो है यहाँ से पूछा गया है। ठीक है, कि कौन सा जो है इसका पर्यायवाची नहीं है, केश, कुंडल, कच्छ या कानन। ठीक है, बताएं। आपको सोचने के लिए जो है एटलीस्ट टेन सेकेंड जो है दिए जा रहे हैं। ठीक है, दस सेकेंड में आपको जो है इस क्वेश्चन का आंसर सोचना है और अपना आंसर लगाना है कि इसका आंसर कौन सा होगा। उसके बाद मैं आपको जो है इसका आंसर बता रहा हूँ। ठीक है, तो आपने सोच लिया होगा। अगर आपके पास जो है आपको लग रहा है टाइम बहुत कम दिया रहा है तो वीडियो को पॉज कर लें। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर इस आंसर हो जाएगा हो जाएगा कानन। ठीक है, कानन जो है बाल का पर्यायवाची शब्द नहीं है। ठीक है, तो यही इसका आंसर था। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। रंगा सियार होना मुहावरे का अर्थ है। ठीक है, इसका आप जो है पीडीएफ भी मेरे से ले सकते हैं। ठीक है, पीडीएफ को जो है मैं टेलीग्राम के चैनल पर डाल दूंगा, उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं और उसको डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, रंगा सियार होना मुहावरे का अर्थ है बहुत बहुत प्यारा, धोखा देने वाला, बाधा डालने वाला या बड़ी बड़ी बातें करने वाला। बताएं, रंगा सियार होना मुहावरे का अर्थ है। तो फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, धोखा देने वाला। ठीक है, तो उसका जो मुहावरा होता है वो होता है रंगा सियार होना। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
तो फ्रेंड्स अभी हमारे पास जो है क्वेश्चन नंबर फोर है। इस वाक्य के लिए जो है एक शब्द आपको बताना है, जनता में चली आती सुनी सुनाई बात, इसका क्या होगा, ठीक है, आपको बताना है। कृतज्ञ, किंवदंती या कुख्यात या कुलपति, ठीक है, आपके पास चार ऑप्शन है, आपको जो अपना आंसर लगाना है, इसका आंसर क्या होगा बताएं, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा किंवदंती, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल सही है, ठीक है, ये वाला आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आधार शब्द का विलोम शब्द क्या होगा, ठीक है, आधार शब्द का विलोम शब्द क्या होगा, ऊपर, नीचे, आधेय या नाधेय, ठीक है। आपको जो अपना आंसर लगाना है फ्रेंड्स, आपको जो है वीडियो को अभी लाइक करें जिसने अभी तक लाइक नहीं करा है, और अपने मार्क्स जो है कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कर रहे हैं, और प्रीवियस वीडियोस जो भी हैं, ठीक है, जीके की आपको वो भी ज़रूर देखनी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप एक बार वहाँ पर जाकर देखिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसका जो आंसर हो जाएगा आधार का आधेय जो है इसका विलोम हो जाएगा, ठीक है, आधेय, ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल सही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। समिति शब्द का बहुवचन क्या होगा, ठीक है, समिति शब्द का बहुवचन क्या होगा, समिति या समितियां या समितियों या नन ऑफ द अबव, ठीक है, बताएं इस क्वेश्चन का आंसर, आप सोच सकते हैं, आपके पास जो अभी समय है, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा समितियों, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल सही है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, ठीक है। उज्ज्वल शब्द में जो है कौन सी संधि है, उज्ज्वल शब्द में कौन सी संधि है, स्वर संधि, व्यंजन संधि, गुण संधि या अयादि संधि, बताएं, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसमें जो है व्यंजन संधि होगी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है, व्यंजन संधि जो है उज्ज्वल शब्द में होगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अधम शब्द का अर्थ क्या होगा, ठीक है, अधम शब्द का अर्थ क्या होगा बताएं, उच्च, नीच, आधा या पूरा, ठीक है। तो बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा आपके पास, आपने जो है इसका आंसर सोच लिया होगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा नीच, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल सही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। माता ने बोतल से बच्चे को दूध पिलाया, ठीक है, पिलाया, सॉरी यहाँ पे पिलाया होगा, इसमें जो है कौन सा कारक है, कर्म, संबंध, करण या अपादान, बताएं, ठीक है। माता ने बोतल से बच्चे को दूध पिलाया, ठीक है, इसमें जो है कौन सा कारक है, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हो जाएगा करण, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है, करण कारक यहाँ पे होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन हमारे पास है, जिसकी लाठी उसकी भैंस में जो है सर्वनाम का भेद बताएं, कौन सा होगा, अनिश्चयवाचक, संबंधवाचक, निश्चयवाचक या असंबंधवाचक, ठीक है, बताएं। तो आप सोच सकते हैं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, संबंधवाचक जो है इसमें इस जो सर्वनाम का भेद है, ठीक है, जिसकी लाठी उसकी भैंस। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। उदर शब्द का जो है विशेषण क्या होगा, उदर होगा या उदयराज या उदरस्थ या उदारी, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, ठीक है।
तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारे पास उदरस्थ, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल सही आंसर है इसका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो हमारे पास है, किन्नर शब्द का जो है संधि विच्छेद क्या होगा? किन जमा नर, ठीक है, या किम जमा नर, या की जमा नर, ठीक है, या नन ऑफ द अबव। बताएं कौन सा आंसर आपको जो है सही लग रहा है, ठीक है, बताएं। तो फ्रेंड्स आपने जो इसका आंसर सोच लिया होगा, ठीक है, तो बताएं इसका आंसर कौन सा होगा। तो फ्रेंड्स वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, किम अमा के नीचे हलंत है, ठीक है, प्लस नर, ठीक है, तो ये हो जाएगा किन्नर का संधि विच्छेद, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। जड़ हिलाना मुहावरे का अर्थ है, क्या होगा? तोड़ देना, कमजोर करना, चलते रहना या तंग करना, ठीक है, बताएं। इस मुहावरे का आपको जो है अर्थ बताना है, क्या होगा। तो फ्रेंड्स वो हो जाएगा कमजोर करना, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मर्द शब्द का स्त्रीलिंग होगा, ठीक है, मर्द शब्द का आपको जो है स्त्रीलिंग बताना है, क्या होगा? मर्दानी, औरत, रानी या लड़की, बताएं। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स वो हो जाएगा औरत, ठीक है, मर्द का जो है स्त्रीलिंग औरत हो जाएगा, ठीक है, तो बी ऑप्शन जो है बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, छोड़ना है शब्द है, जातिवाचक संज्ञा है, भाववाचक संज्ञा है या सर्वनाम है, बताना है आपको ये क्या है, ठीक है। ये जो यहाँ पे छोड़ना लिखा हुआ है ये क्या है, शब्द है एक, या जातिवाचक संज्ञा है, या भाववाचक संज्ञा या सर्वनाम है, बताइए। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा शब्द, ठीक है। छोड़ना जो है एक शब्द है, ठीक है, और छोड़ना का जो भाववाचक संज्ञा हो जाएगी वो हो जाएगी छूट, ठीक है, आपको ये भी याद रखना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपके पास है, तो कौन सी ध्वनि है, अघोष है, घोष है, अल्पप्राण है या महाप्राण है, ठीक है, यहाँ पे महाप्राण लिखा हुआ महाप्राण है, बताएं क्या आंसर होगा। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, त जो है अघोष ध्वनि है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको जो है अपने मार्क्स जो है कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कर रहे हैं, ठीक है, आपके जो है सिक्सटीन में से कितने मार्क्स बन रहे हैं, ठीक है, और प्रीवियस वीडियोस अगर आपने अभी तक नहीं देखी हैं तो उनको आप जरूर देख लें, और आप अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जो है जरूर सब्सक्राइब करके जाइएगा, ताकि आपको जो है ऐसी ही इंपॉर्टेंट वीडियोस जो है मिलती रहें और आपका जो फाइनल सिलेक्शन है वो एंश्योर हो सके, ठीक है। तो धन्यवाद, और वीडियो को जो है लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।